हेलो एवरीवन, फ्रेंड्स, आप सभी के सामने UP police constable Uttar Pradesh विशेष में हम आज बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न currentaffair के डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें आपको 800 प्लस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com. यहाँ पर जाकर आप सभी किसी भी एग्ज़ाम की अगर तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर पीडीएफ और नोट्स और क्विज लगा सकते हैं। दोस्तों, ये जो सीरीज़ है आपके जो एग्ज़ाम है उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है, जिसमें हम 60 प्लस currentaffair को डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी एक बार वेबसाइट पर विजिट ज़रूर कीजिए। दोस्तों, ये है हमारे टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पेजेस, यहाँ पर भी आप सभी फॉलो कर सकते हैं। आइए देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। Uttarpradesh में किस जिले में देश का सबसे बड़ा सिटी फॉरेस्ट बनाया जा रहा है? प्यारे साथियों, आपको बताना है सिटी फॉरेस्ट कहाँ पर बनाया जा रहा है? मथुरा, सोनभद्र, प्रयागराज या फिर मिर्जापुर। और इसका राइट आंसर होगा आपका मथुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttarpradesh सरकार ने देश के पहले रोपवे ट्रांसपोर्ट के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी प्रदान की है? 250 करोड़ रुपए, दो सौ दो सौ करोड़ रुपए, 100 करोड़ रुपए या 50 करोड़ रुपए। और इसका राइट आंसर होगा आपका 200 करोड़ रुपए। Next question, Indian Oil Corporation IOC ने किन राज्यों में टीबी उन्मूलन परियोजना शुरू की है? Uttarpradesh, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या फिर दोनों। और इसका राइट आंसर होगा Uttarpradesh और छत्तीसगढ़ ने आईओसी जो है टीबी उन्मूलन परियोजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttarpradesh के किस टाइगर रिजर्व में लेपर्ड कैट का विशेष संरक्षण किया जाएगा? Amangarh tiger reserve, Dudhwa tiger reserve, Ranipur tiger reserve या पीलीभीत टाइगर रिजर्व। और इसका राइट आंसर है Dudhwa tiger reserve. Next question, Uttar Pradesh के किस जिले में स्थानीय कलाकारों को मंच देने के लिए टैलेंट हंट का आयोजन किया जाएगा? कहां पर किया जाएगा? प्रयागराज, कानपुर, गोरखपुर या फिर लखनऊ। और इसका राइट आंसर होगा गोरखपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttarpradesh सरकार द्वारा किस जिले में साबरमती की तर्ज पर ग्रीनफील्ड टाउनशिप का निर्माण किया जाएगा? अयोध्या, प्रयागराज, मथुरा या फिर वाराणसी। और आपका इसका राइट आंसर देना है। इसका सही जवाब होगा आपका अयोध्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh शिक्षा बोर्ड ने शहरी क्षेत्रों में निजी विद्यालय खोलने के लिए कितने वर्ग किलोमीटर जमीन होना जरूरी कर दिया है? 2000 वर्ग मीटर या फिर 3000, 2500 या 1500? और इसका राइट आंसर होगा आपका 3000 वर्ग मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार द्वारा किस राज्य की तर्ज पर खेती का सर्वे कराएगी? पंजाब, राजस्थान, कर्नाटक या फिर केरल? और इसका राइट आंसर होगा आपका कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार द्वारा मनरेगा में शत प्रतिशत हाजिरी लगाने के लिए किस मोबाइल ऐप का विकास करेगी? मॉनिटरिंग सिस्टम ऐप, निगरानी ऐप, मनरेगा ऐप, उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर होगा मॉनिटरिंग सिस्टम ऐप। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com और हमारा ऐप है Naukri Aspirant. वहां पर जाकर आप सभी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट पर बहुत सारी क्विज और अदर एग्जाम के आपको देखने के लिए मिलेंगे नोट्स और पीडीएफ, वहां पर जाकर आप विजिट कर सकते हैं। आ, ये हमारे एग्ज़ाम है, जैसे आप अगर किसी भी की भी तैयारी कर रहे हैं, जीडी, एसटेट या फिर सीटेट, तो यहाँ पर जाकर आप चैनल को फॉलो भी कर सकते हैं। आ, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे ऐप में currentaffair, history, polity, mean सारे सब्जेक्ट की आपको वहाँ पर क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप किसी भी स्टेट की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार हमारे ऐप को डाउनलोड ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में देश का पहला कचरे से कोयला बनाने वाला प्लांट लगाया जा रहा है? गाजियाबाद, वाराणसी, आगरा या फिर कानपुर? और इसका राइट आंसर होगा वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए कितनी आदर्श दुग्ध विकास ग्रामों का चयन करेगी? 200, 250, 190 या फिर 150? और इसका राइट आंसर होगा 190। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने संयुक्त अरब अमीरात आधारित कंपनियों के साथ 18590 करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? महाराष्ट्र, गुजरात, Uttar Pradesh या फिर राजस्थान? और इसका राइट आंसर होगा Uttar Pradesh. नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार द्वारा जन सहभागिता सुनिश्चित करने के लिए किस तिथि को रन फॉर जी ट्वेंटी आयोजन किया? तो आपको बताना है, ये किया था दोस्तों 21 जनवरी 2023।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेलवे का कौन सा रूट सबसे लंबा पूर्ण स्वचालित ब्लॉक सिग्नलिंग खंड बन गया है? वाराणसी खंड, प्रयागराज, गाजियाबाद या उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर होगा गाजियाबाद खंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh में स्थित किस रेलवे स्टेशन को फसाई ने ईट राइट स्टेशन का प्रमाणन प्रमाण पत्र दिया है? Varanasi cantt, Lucknow cantt, Agra cantt, Prayagraj junction. और इसका राइट आंसर होगा वाराणसी कैंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरह जनवरी 2023 से Uttar Pradesh के किस जिले से दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज की शुरुआत की गई है? प्रयागराज, गोरखपुर, वाराणसी या उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर होगा वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने ग्लोबल सिटी अभियान शुरू किया है? Uttar Pradesh, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या फिर महाराष्ट्र? और इसका राइट आंसर होगा दोस्तों Uttar Pradesh. नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में गंगा घाट रेती पर बने टेंट सिटी के तर्ज पर टेंट निवास बनाया जाएगा? चित्रकूट, सोनभद्र, चंदौली या फिर कानपुर? और इसका राइट आंसर होगा आपका चंदौली। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh किस जिले में वन विभाग द्वारा इंडियन स्कीमर पक्षी को संरक्षण दिया जाएगा? आगरा, प्रयागराज, गोरखपुर या फिर मिर्जापुर? साथियों इसका राइट आंसर होगा प्रयागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में हिमालय पर पाया जाने वाला दुर्लभ प्रजाति का सफेद गिद्ध मिला है? कानपुर, आगरा, झांसी या फिर उन्नाव? और इसका राइट आंसर होगा आपका कानपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के दानिश खान ने इंडिया ओपन शूटिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर होगा स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस विश्वविद्यालय द्वारा बुंदेलखंड में 400 करोड़ साल पुराने पत्थर और खनिज तत्वों का विश्लेषण किया? बनारस विश्वविद्यालय, अलीगढ़ विश्वविद्यालय, इलाहाबाद या फिर लखनऊ विश्वविद्यालय? और इसका राइट आंसर होगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने संवेदनशील जिलों में क्लाइमेट स्मार्ट ग्राम पंचायत बनाने की घोषणा की है? मध्य प्रदेश, Uttar Pradesh, उत्तराखंड या फिर हिमाचल प्रदेश? और इसका राइट आंसर होगा आपका Uttar Pradesh. नेक्स्ट क्वेश्चन, केसरी नाथ त्रिपाठी का निधन हो गया, उन्होंने किस राज्य की विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया है? अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, Uttar Pradesh या फिर बिहार? और इसका राइट आंसर होगा Uttar Pradesh.
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार से देने की घोषणा की है? Uttar Pradesh, बिहार, मध्य प्रदेश या फिर उत्तराखंड? और इसका राइट आंसर होगा Uttar Pradesh. नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh में किस देश की कंपनी द्वारा प्रदेश का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल प्लांट बना लगाया जाएगा? यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, जर्मनी या अमेरिका? साथियों, इसका राइट आंसर होगा United Kingdom. Next question, Uttar Pradesh के किस शहर में वाटर टैक्सी का संचालन शुरू किया गया है? वाराणसी, प्रयागराज, अयोध्या या फिर गोरखपुर? और इसका राइट आंसर होगा वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में ड्रैगन फ्रूट खेती की शुरुआत की गई है? झांसी, हमीरपुर, चित्रकूट या फिर महोबा? और इसका राइट आंसर होगा दोस्तों हमीरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में सफारी को फिर से शुरू किया गया है? लखनऊ, मथुरा, कानपुर या आगरा? और इसका राइट आंसर होगा दोस्तों Kanpur. Next question, online gaming report के अनुसार भारत का कौन सा राज्य टॉप गेमिंग हब बन गया है? Uttar Pradesh, महाराष्ट्र, राजस्थान या फिर बिहार? और इसका राइट आंसर होगा Uttar Pradesh. Uttar Pradesh इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में सांसद खेल महाकुंभ का दूसरा चरण शुरू हुआ है? लखनऊ, बस्ती, गोरखपुर या फिर गोंडा? और इसका राइट आंसर होगा आपका बस्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य ने लड़कियों के लिए आत्मरक्षा योजना शुरुआत की है? मणिपुर, छत्तीसगढ़, Uttar Pradesh या फिर उड़ीसा? और इसका राइट आंसर होगा Uttar Pradesh ने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में एसोचैम का पांचवा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? लखनऊ, प्रयागराज, गौतम बुद्ध नगर या मेरठ? और इसका राइट आंसर होगा आपका लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार द्वारा रेशम व्यवसाय से जुड़े किसानों को प्रशिक्षण के लिए किस राज्य में भेजा जाएगा? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक या फिर बिहार? और इसका राइट आंसर होगा कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में cultural capital of the world का विकास किया जाएगा? अयोध्या, प्रयागराज, मथुरा या फिर कानपुर? और इसका राइट आंसर होगा आपका अयोध्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश में आयोजित हुई बंगबंधु मैराथन में अनिल कुमार सिंह उपविजेता रहे। इनका संबंध Uttar Pradesh के किस जिले से है? लखनऊ, मिर्जापुर, प्रयागराज या फिर आगरा?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा प्रयागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में मुंबई के मरीन ड्राइव की तरह गंगा पथ का निर्माण किया जाएगा? कानपुर, प्रयागराज, कानपुर या फिर बिजनौर? और इसका राइट आंसर होगा आपका प्रयागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh में होने वाले जी ट्वेंटी सम्मेलन के लिए चारों शहरों की थीम स्थानीय संस्कृत को बनाया गया है, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। लखनऊ अवध ये सुमेलित है, आगरा ब्रज, वाराणसी रंगोत्सव, कानपुर गंगा संस्कृति ये सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में स्वीडन की कंपनी साब एबी द्वारा तोप और मिसाइल का निर्माण किया जाएगा? लखनऊ, झांसी, कानपुर या फिर आगरा? और इसका राइट आंसर होगा आपका झांसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 26 जनवरी 2023 को गणतंत्र दिवस की परेड में Uttar Pradesh झांकी का विषय क्या रखा गया? गंगा जमुनी तहजीब, अयोध्या दीपोत्सव, ब्रज संस्कृति, उपरोक्त में से सभी। और इसका राइट आंसर होगा अयोध्या दीपोत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में अमरूद महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया? कानपुर, प्रयागराज, कौशाम्बी या प्रतापगढ़? और इसका राइट आंसर होगा कानपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में किस राज्य में बनी महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? Uttar Pradesh, महाराष्ट्र, गुजरात या राजस्थान? और इसका राइट आंसर होगा आपका Uttar Pradesh. नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार ने जी ट्वेंटी सम्मेलन के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तुलिका रानी, लक्ष्मी सिंह, शिवा चौहान या किरण बेदी? और इसका राइट आंसर आप सभी को बताना है। इसका सही जवाब होगा तुलिका रानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय युवा पुरस्कार 2023 के लिए अवधेश कुमार को चुना गया है, इनका संबंध Uttar Pradesh के किस जिले से है? कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज या फिर आगरा? और इसका राइट आंसर होगा साथियों लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में अखिल भारतीय अंतर विश्वविद्यालय मलखंब चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया गया? मेरठ, गाजियाबाद, अलीगढ़ या मुरादाबाद? और इसका राइट आंसर होगा अलीगढ़ में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में जापानी तकनीक से खेती की जाएगी? कानपुर, झांसी, चित्रकूट या गोरखपुर? और इसका राइट आंसर होगा आपका कानपुर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh खेल विभाग ने लक्ष्मण और रानी लक्ष्मीबाई अवार्ड के लिए कितने खिलाड़ियों को नामित किया है? पंद्रह, बीस, दस या बारह? और इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में केरल की तर्ज पर पहली बार नौका दौड़ का आयोजन किया गया है? वाराणसी, कानपुर, प्रयागराज या फिर अयोध्या? और इसका राइट आंसर होगा वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार द्वारा 2023 में लखनऊ महोत्सव का आयोजन कब से कब तक किया गया? तो ये किया गया साथियों आपका 24 जनवरी से 31 जनवरी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार ने किस जिले में एडवेंचर ट्रैकिंग अभियान की शुरुआत की? मिर्जापुर, चित्रकूट, सोनभद्र या महोबा? और इसका राइट आंसर होगा साथियों सोनभद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस विश्वविद्यालय को नेक द्वार ए प्लस प्लस की रैंक प्रदान की गई है? सभी साथी बताएंगे। और ये प्रदान की गई है दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय जो कि गोरखपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में वेलनेस एडवेंचर और वाटर स्पोर्ट्स रिजॉर्ट का निर्माण किया जाएगा? आगरा, मेरठ, लखनऊ या वाराणसी? और इसका राइट आंसर होगा लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार ने बायो एनर्जी उद्योग लगाने वाली कंपनियों को प्रोजेक्ट लागत का कितना प्रतिशत ग्रांट देने की निर्णय लिया है? बीस प्रतिशत, पंद्रह, पच्चीस या फिर तीस प्रतिशत? और इसका राइट आंसर होगा पंद्रह प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh के किस जिले में गुरु रविदास की स्मृति में आधुनिक म्यूजियम का निर्माण किया जाएगा? वाराणसी, गोरखपुर, प्रयागराज या अंबेडकर नगर? और इसका राइट आंसर होगा वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुए सर्वे के अनुसार सर्वाधिक बिजली कनेक्शन देने वाला शीर्ष राज्य कौन सा बन गया है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, Uttar Pradesh या गुजरात? और इसका राइट आंसर होगा Uttar Pradesh. नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार ने यश भारती पुरस्कार की तर्ज पर किस पुरस्कार की शुरुआत की है? Uttar Pradesh गौरव सम्मान, Uttar Pradesh यश सम्मान, Uttar Pradesh स्मृति सम्मान, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा आपका Uttar Pradesh गौरव सम्मान। नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार द्वारा पीपीपी मॉडल पर कितने जिलों में मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय लिया गया है? बीस, सोलह, दस या पच्चीस? और इसका सही जवाब होगा साथियों सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन, खबरों में रहा कालिंजर का किला Uttar Pradesh के किस जिले में स्थित है? चित्रकूट, झांसी, बांदा या महोबा? और इसका राइट आंसर होगा बांदा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के 21 द्वीपों का नाम परमवीर चक्र पुरस्कार विजेताओं के नाम पर रखा गया है। इनमें से कितने परमवीर चक्र विजेताओं का संबंध Uttar Pradesh से है? चार, बारह, दस या आठ? और इसका राइट आंसर होगा चार।
नेक्स्ट क्वेश्चन, Uttar Pradesh सरकार द्वारा स्वच्छ भारत मिशन 2023 के कितने तीर्थ शहरों का चयन किया गया है? सात, छः, पाँच या चार? और इसका राइट आंसर होगा सात। Next question, Uttar Pradesh global investor summit 2023 में निवेश के लिए प्रदेश का कौन सा शहर शीर्ष पर रहा? कानपुर, लखनऊ, झांसी या वाराणसी? और इसका राइट आंसर होगा दोस्तों झांसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय बागवानी आंकड़ों के अनुसार अमरूद उत्पादन में Uttar Pradesh का कौन सा स्थान रहा? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? सभी फ्रेंड्स इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देंगे। और सभी दोस्तों को मैं बता दूं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों ये हमारे टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम के पेजेस हैं, आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। और आपने अभी तक जो हमारी यूपी पुलिस की सीरीज चल रही है, अगर नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट दी गई है, वहाँ से आप सभी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank.